श्रीमती Kanta Kardam जी।
धन्यवाद सर। मैं सबसे पहले तो प्रभात झा जी को बहुत बहुत बधाई दूंगी कि जिस स्वच्छता को लेकर जो सरकार है 2014 से स्वच्छ अभियान के तहत जो अभियान जन आंदोलन में बदलने का काम किया है, मैं अपने प्रधानमंत्री जी को भी धन्यवाद दूंगी कि आज वो स्वच्छता अभियान 2014 से अब तक चल रहा है, वो रुका नहीं है।
ये मनोज जी को दे दो।
और बहुत सारे ऐसे काम हुए हैं, यहाँ पूरा देश जानता है, देश की जनता जानती है, और जितने भी यहाँ सदन में बैठे हैं वो सभी इस चीज़ से भली भांति वो सभी परिचित हैं। अभी मेरे से पूर्व वक्ताओं ने अपने अपने विचार रखे, लेकिन मैंने भी जो महसूस किया, जो मैंने देखा है, मैं उसी चीज़ को यहाँ सदन में ज़रूर बताऊंगी। जैसे कि स्वच्छ अभियान के तहत जो शौचालय बनवाने का जो काम किया है, और इस सदन में पहले भी ये बात आई कि जो शौच बनवाए हैं, शौचालय बनवाए हैं, वो उन गरीब महिलाओं के लिए कि जो उन गरीब परिवारों के लिए जो शौचालय नहीं बनवा सकते थे, जो कहीं ना कहीं पैसे का अभाव था, मजबूरी में स्वच्छ के लिए खुले में जाना ये सबके लिए बहुत शर्म की बात थी। और किसी को अच्छा नहीं लगता, किसी भी महिला को अच्छा नहीं लगता कि वो खुले में स्वच्छ जाए, और किसी भी परिवार को अच्छा नहीं लगता कि वे खुले में अपनी बहन बेटियों को स्वच्छ के लिए भेजें। हमारे प्रधानमंत्री जी ने इस पर ध्यान दिया और इस पर संज्ञान लिया। मैं उत्तर प्रदेश से आती हूँ और उत्तर प्रदेश में मैंने बहुत जिलों का दौरा किया और वहाँ जानकारी भी ली। उत्तर प्रदेश में एक करोड़ के आसपास अब तक शौचालय बनवाने का काम किया है। और सबसे बड़ी बात है कि जो पार्टियां ये कहती थीं कि भारतीय जनता पार्टी दलितों की विरोधी पार्टी है, मैं मानती हूं और सब भी जानते हैं इस बात को कि दलितों का घर भी ऐसा कोई अछूता नहीं रहा है कि जिसके घर शौचालय नहीं बने हो। जाति बिरादरी से ऊपर उठवा उठकर शौचालय बनवाने का काम किया है। और ऐसी केंद्र सरकार की तमाम योजनाएं हैं जो सभी समाज में जाति बिरादरी से ऊपर उठकर जो सभी को लाभ पहुंचाने का काम किया है। हम भी सब चाहते हैं कि स्वच्छ रहे हमारा भारत और हमारा भी जो घर और जो आंगन है, जो हमारा गांव है, वो भी स्वच्छ रहे। बाहर से भी, देश विदेश से भी यहाँ यात्रा करने के लिए विदेशी सैलानी बहुत आते हैं, ताजमहल देखने आते हैं, मथुरा कृष्ण कृष्ण जन्मभूमि पर आते हैं, अयोध्या आते हैं, बहुत सारी जगह आते हैं। ऐसे तीर्थ स्थलों की भी सफाई वहाँ हो, इसका भी जो है वहाँ संज्ञान में लिया गया और साफ सुथरा वहाँ आज जो है आप देखिए कि कितना सुंदर वातावरण है। और आपने देखा होगा कि जो इलाहाबाद में इस बार जो कुंभ का मेला हुआ है, जो कुंभ लगा है, एक मिसाल दी है कि आज जो है बाहर से भी जो इतने सैलानी आए हैं और यहाँ से भी जो कितने ही यात्रा करने उस कुंभ में नहाने के लिए गए हैं और सबने ही एक बात कही है कि इतना साफ सुथरा कि इतनी संख्या में यहाँ लोग आए हैं और यहाँ स्नान किया है, इतना साफ सुथरा वहाँ इलाहाबाद में कुंभ हुआ है। ऐसी गंगा की सफाई जो आप लोग पहले भी देखते थे कि गंगा जो है किस तरह की जो गंगा जो दूषित थी, आज जो है गंगा पर कितना काम हो रहा है, नदियों पर कितना काम हो रहा है, जगह जगह सफाई पर ध्यान दिया जा रहा है और ना जाने कि ऐसे कितने और भी काम करने हैं। और आप लोगों को मैं एक बात और बता दूं कि जो शौचालय बनवाने की बात है कि अब तक जो घर में शौचालय बनवाए हैं, अब गांव में जो हमारी उत्तर प्रदेश की सरकार है वो गांव में सामूहिक शौचालय बनवाने जा रही है कि जो घर पर भी शौचालय एक सामूहिक है कि अगर किसी को जरूरत भी है वो सामूहिक शौचालय का यूज कर सकता है। तो हर गांव में ऐसी योजना उत्तर प्रदेश की सरकार लाई है कि जो है घर घर में और गांव-गांव में जो है शौचालय रहें, कोई किसी तरह की यहाँ दिक्कत नहीं है। और कितने ही ऐसे प्रधानों को अवार्ड भी मिले हैं अपने गांव को साफ सुथरा रखने के लिए, और ऐसे कितने ही वहाँ हमारे एमएलए को भी अवार्ड मिले हैं कि जो अपना जो साफ सुथरा अपना विधानसभा हो। और हम सबको भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए क्योंकि साफ सफाई हमारी जो पहला कर्तव्य है कि हम अपने घर से भी हम शुरुआत करें हैं कि अगर हम देखते हैं कि हमारे कोई गांव में या हमारी किसी भी जाति में हमें लगता है कि ये सफाई नहीं है तो हम सामूहिक होकर इस काम को जो है साफ सुथरा कर कर हम उसका भी घर साफ सुथरा और आंगन साफ सुथरा बना सकते हैं, उसका गली मोहल्ला और गांव को भी साफ सुथरा रख सकते हैं। इस पर हम ध्यान देना चाहिए। एक छोटी सी मैं एक मैं बहुत ही अपने राज्यसभा में भी रह चुके हैं और भारतीय जनता पार्टी में भी वो बहुत बड़े नेता रहे हैं और दलित नेता के नाम से वो जाने भी गए हैं और मैं उनका बहुत सम्मान करती हूँ। संघप्रिय गौतम, जब हम कभी जाते थे उनके यहाँ, वो मंत्री भी रहे और नहीं भी रहे, हम देखते थे कि वो अपना जो शौचालय है और अपना घर और आंगन है वो खुद झाड़ू लेकर साफ करते थे, अपने यहाँ की खुद सफाई करते थे। उन्हें जो भी लोग आते थे वो जरूर टोकते थे कि आप आपको नौकर चाकर मिले हैं, पर आप लोग क्यों सफाई करते हैं, आप क्यों सफाई करते हैं कि नहीं, अपने स्वयं अपने घर की भी खुद देख रेख करनी चाहिए, सफाई करनी चाहिए। अगर हम अपने से ही शुरुआत करेंगे तो हमारा देश भी साफ सुथरा रहेगा और साफ सुथरा बनेगा। और जो हमारे इतने टूरिस्ट आते हैं यहाँ पर है, वो एक अच्छा मैसेज लेकर जाएंगे। हमारे रेलवे स्टेशन है, हमारे बस स्टैंड हैं, या हमारी ऐसी सार्वजनिक जगह हैं, वो साफ सुथरी रहें, ये सभी को अच्छा लगेगा। मैं आपको बहुत बहुत बधाई देती हूँ कि इतना अच्छा बिल लेकर आए हैं। प्रभात झा जी को भी मैं बहुत बहुत बधाई देती हूँ और आपको शुभकामनाएं देती हूँ कि आपको सफलता मिले और आप आगे बढ़ें। और अपनी पार्टी को भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि मुझे समय दिया है। धन्यवाद।